ओके एलो प्रेंट कैसे हो आप सब में हूँ वीशी और आप देख रहें बाउन टो इन्वेस्ट यूट्यूब चैनल आल फिलाल आयर सेटीसी का आईपियो आने वाला है तो क्या करें एपलाई करें या रहने दें चले जानते हैं इस वीडियो में सब कुछ और अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बाजू में जो गंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीगे क्योंकि आपको हमारी नोटविशन सबसे पहले मिल जाए तो पहले जान लेते कि यह इस्यू ओपन और क्लोज कब होने वाला है तो ओपन आज हुआ मतलब 30 सब्सक्राइब को यह ओपन हुआ और 3rd ओक्टोबर को यह क्लोज होगा बाद में देख लेते face value कितनी है face value 10 की है बाद में issue price क्या issue price यह 315 से लेके 320 retail investor को discount दिया जाएगा 10 रूपे का मतलब retail investor को यह 310 में पड़ेगा बाद में employee discount जो भी 10 रूपीस का है बाद में market loaded 14 मतलब आप minimum 40 purchase करना होगा वही लिखा है minimum order quantity 14 बाद में listing कहां पर होगी listing होगी NSC और BSC दोनों पर बाद में open कब हुआ आज open हुआ है close कब होगा 3rd October को एक close होगा बाद में जो initial refund का जो होता है बाद में मतलब जिसको मिला है जिसको नहीं माल जिसको नहीं मिला उसको refund होता है तो refund वाली डेट है 10 अक्तोबर बाद में आपको share आपके dmit account में 11 अक्तोबर को आएगे और IPO listing होगा 14 अक्तोबर को तो मतलब यह उसकी पूरी डीटेल थी बाद में यह लिखा है minimum कितना आप ले सकते हो maximum 40 ले सकते हो maximum 600 ले सकते हो अब हम देखते है क्या है कि इसकी profit and loss statement कैसी है अब हम आ चुके इस company के profit and loss statement के उपर तो देखिये पिछले 3 year में इसने अपने total asset को मतलब year to year increase किया जो कि एक अच्छी बात है मतलब 2017 में देखो उससे 2018 में increase हो है 2018 के compare में 2019 में increase हो जो कि एक अच्छी बात है बाद में हम देखेंगे total revenue तो total revenue देखे 2017 से compare में 2018 में क्या है कि approach उतना ही रहा है इंक्रीज हुआ बाद में आता है profit after tax तो profit after tax भी देख लो 2017 के compare में 2018 में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिले 2018 के compare में 2019 में बहुत बड़ी upset देखने को मिले जो total revenue में था अगर आप year to year compare करोगे तो बीच में 2018 में थोड़ी गिरावट देखने को मिले देखने को मिले जोकि अच्छी बात है बाद में EPS देखते तो year to year यह increase हो रहा है मतलब three year में देखो तो यह increase हो रहा है लेकिन 2017 में था 14.32 बाद में 2018 में ओर 13.79 बाद में 2019 में 70.04 मतलब आप three year को compare करोगे तो यह increase हो रहा है जोकि एक अच्छी बात है At the end, एक कौन से PE पे इस्यू होने वाला है, तो 18.78 पे इस्यू होने वाला है, जो कि एक बहुत अच्छा PE में मानता हूँ, तो यह जो PE है, जो सेक्टर को बिलोंग करता है, उस सेक्टर में यह PE नॉर्मल है, बहुत ज्यादा नहीं है, जो इसकी PE है, 18.78 मेरे को अच्छी करूँगा, लेकिन मैं वेट करूँगा, लास्ट दे तक, अगर यह 10 टाइम से ज्यादा सब्सक्राइब हो जाता है, तो मैं इसको एपलाई करूँगा, और यारो, यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो, तो प्लीज यारो, लाइक, कॉमेंट और सब्सक्रेब कर देना, चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टटा, गुडबाई, जाई हिन्द